कहाणी अनोखा तलाग होया एद्दा कि पती ने पत्नी दे किसे गल करके थपड मारता ते पत्नी ने भी जवाब विच अपना सैंडल पती वलवगा आके मारया जो कि उदे मत्थे नू लगदा होया निकल गया मामला रफा दफा होवी जानदा पर पती नेता इसनू बहुत वड़ा गुना समझेया ते रिष्टेदारा ने इसनू गुंजलदार बनादता गुंजलदारी नहीं बलकि संगीन सब ने इसनू खांदान दी इज़त रोलन दे बराबर किया अजही ओरतनू कारवीच रखना ता मेयादी बुखारनू पालन बराबर है कोज लोकां ता एथो ताक गालकाड मारी कि अजही या ओरतानू ता जमन तो पहला ही मार देना चाहीद है सब बुरियां गल्ला ते नफरत आड़ती दी व्याज दी तरा वद दियां गया एदा लाग रहा सी के जे में दोनों तिरां दोशी सुटन दा वॉल्ली बॉल खेड रही होन दोनों तिरां द्वारा लड़के या लड़की ले अप्शबद कहे गए मुकदमा दरज हो गया पती ने पतनी ते चरित रहीनता आते पतनी ने पती ते दहेज दा मुकदमा दरज करवा दता छे साल तक व्योता जंदगी जियोन आते एक बेटी दे माता पिता होन तो बाद आज दोना दा तलाक हो गया दोना दे हाथ वीच तलाक दे कागज सन ते दोनों चुप सी शांत मुकदमा दो साल तक चलिया दो साल पती पतने एक दूजे तो अलाग रही सुनवाई वाले देन दोना नू ओना हुंदा सी ते दोनों जादवी एक दूजे नू वेक देता इंज विवहार कर दे कि दुश्मनी सदिया पुरानी होवे दोनों गुस्से छुंदे मान वीच बदले दी पावना दोनों एक दूजे तो नफरत पर इया नरजरा नाल मू फेर लेंदे हार वार दोना नू चंगी तरह सबक सिखाया जान दा कि उनाने कोट विच की कहना है दोनों ओही कहन दे कई वर दोनों पावुक हो जान दे पर फिर संबल जान दे पर आंतनों ओही होया जो सब चौन दे सी तलाक पहला रिष्टेदारां दी फोज नाल हुंदी सी अज कोज को रिष्टेदार ही ना सन सब खुश सन वकील रिष्टेदार ते माता पिता पती-पतनी चुप सन एहे महज एक इतफाक सी कि दोवे तीरा एक टी स्टॉल ते बैठी है सन सब ने कॉल रिंग लए एवी के इतफाक सी कि पती-पतनी एक बैंच ते आम्मों सामने जा बैठी औरत ने किहा Congratulations तुसी जो चाहिया सी ओही होया ते आदमी ने किहा नहीं तैन्नों भी वदाइया तो भी तलाक लेके जित गई ते ओरत केंदी है तलाक के जित दा प्रती खुंद है आदमी ने किया तुम दस परो चुप कर गई ते कुछ देर बाद बोली तुमेनों चरित्रहीन किहा सी हम मेरी गलती सी मैंनों नहीं सी कहना चाहिदा तो आनों नहीं पता इस गल करके मैं मानसिक तोड़ते बहुत परिशान हुई हम जान दा हाँ ऐसे हत्यार नाल ओरते वार कर देने सब मैंनों नहीं सी कहना चाहिदा ते मैंनों इस गल दा अफसोस है ते कुछ दिर बाद ओ फिर बोल लिया पर तोवी ता दास दा चूठा अरोप लाया सी मेरे ते गलत के हासी मैं पत्नी ने पती दियां अक्खांच देखते होई के हा सच तिरा लखविच दर्द की विया हुन पर तो एक्ससाइज विदा नी कर दी पती दी एह गल सोन पत्नी हास पई सच थोड़े अस्तमा दी की कंडिशन है हुन बस अस्तमा दे अटैक ता नी आए अस्तमा डॉक्टर सोरी ने मैंटल स्ट्रेस काट करन लई किहा है इन्हालर लेंदे हो? हाँ लेंदा हाँ पराजकार ही फोलाया आज विद्वानों सां उखडे उखडे आ रहे हाँ जिवें हो पत्नी अपने पती दे मानसिक तनावनों पढ़ सकती होगे कुछ देर चो प्रेन तो बादो बोलया तेन्हु चारलाख रुपए देने ते छेहजार मीना हाँ फिर वसुंदरा विच फ्लैट है गया तेन्हु ता पताई या तेरी नाम करादवांगा हो क्योंकि पैसे है नी मिरे कोड मैंनू सिरफ चारलाख चाही दे या ते फ्लैट दे कीमता वी लाख रुपए है बेटी वड़ी होवेगी सो खर्च हो जानगे ओता तुसी मैंनू छेहजार मीने दंदई रोगे चारलाख ही रेन देओ पती एकदम उदे चेरेवाल देखता रह गया पतनी डूंगी सोच विच डूब गई किन्ने चंगे सी ए किन्ना ख्यार रख दे सी मेरा सिहित हराब होनी तो सारी रात मेरे स्राणे जागती रहना हर ख्वाइश पूरी कर नी किन्ने चंगे सी मैं कमिया गट दी रही पते भी उदेवाल वेकदर याते सोच रहा से किना त्यान रख दी सी मेरा मेरे ले इनहेलर ले ओना मेरे खिलरे कपड़े सवारने सरदियां विच पाणी गरम करना मैं किना खुद गर्ज हो गया मरदानगी दे नशेच रहा काश ये दे जजबेनों समझ पौंदा दोवादियां अखा नाम सान मैं एक गल कहनी है कहो मैं डर्दा हाँ डरू ना हो सकदे ओही गल मेरे मन विच्वी होवे मैंनो तरी बहुत याद हों दिया मैंनो भी दोवादियां अखा कुछ जादा ही नाम हो गिया क्यों ना जण्दगी नू एक नवा मोड दाए आपा केडा मोड आपा फिर तो पती पतनी बाणकी रहन देया ती तलाक देही कागज फाड देनने आना नू उसने अपनी हाथनाल कागज फाड देते दोवे हत्थां चात पाके फिर खड़े हो गए तिकार नू चल पई दोवा पक्खा दे रिष्टिदार बहुत हैरान ती परिशान सान सिख्या जिन्दगी विचकी से तीजे जा रिष्टिदारां दी दखल अंदाजी ना चल लो जैसे पर लिस्टिजान काई डिष्टिव पूट्टिछ प्यूचे अट विट रिष्टिव जाफ टिल एंट ते चिर